आज हम बात कर रहे हैं urdu अफ़साने पर मग़रिबी अफ़साने के असरात के हवाले से, और ज़ाहिर है कि इसके हवाले से कुछ अहम निकात पर हम रोशनी डालेंगे। मिसाल के तौर पर इस बात पर रोशनी डाली जाएगी कि urdu अफ़साने पर मग़रिबी अफ़साने के असरात क्या क्या हैं, मग़रिबी तहज़ीब और तर्ज़ मुआशरत के urdu अफ़साने पर क्या असरात मुरत्तब हुए हैं, मग़रिब में जो फ़ैशन परस्ती है उसकी कितनी झलक हमारे अफ़सानों में मिलती है। इसके अलावा मग़रिबी अफ़साने में जो कहानीपन, स्टोरी और एंटी स्टोरी की बात है उसको भी यहाँ बयान किया जाएगा, और मग़रिबी अफ़साने में जो हकीकत पसंदी और उरियानियत है उसका कितना असर urdu अफ़साने पर पर पड़ा है उसका भी एक जायज़ा लेने की कोशिश की जाएगी। तो आइए गुफ्तगू का आगाज़ करने के लिए सबसे पहले urdu अफ़साने पर मग़रिबी अफ़साने के असरात के पहलू पर बात करते हैं। urdu अफ़साने में मग़रिबी तहज़ीब व तमद्दुन के असरात की जहाँ तक बात है तो इस ज़िम्न में बिला ताम्मुल ये कहा जा सकता है कि उसके असरात बहुत दूररस रहे हैं। मग़रिबी तर्ज़ मुआशरत, वहाँ का रहन सहन, मग़रिबी फ़ैशन, जिस्म की नुमाइश और उनके रख रखाव के जो का जो आज़ादाना तौर है, तौर तरीक़ा है, इसके अलावा ज़िंदगी करने के तर्ज के असरात भी urdu अफ़सानों के मौज़ूआत में शामिल रहे हैं। समाजी तब्दीली की तरफ इसी मग़रिबी असर से तवज्जो दी गई। समाजी तब्दीली की तरफ जब मैं कहता हूँ तो मेरी मुराद आप सीधे देखिए कि तरक्की पसंद जो रुझान है urdu में, उसमें जो इश्तराकी फ़लसफ़े के तहत कार्ल मार्क्स की जो थ्योरी थी उसके तहत जब हमने यहाँ पर देखा कि अवाम के हुकूक़ मारे जा रहे हैं, उनके हुकूक़ पामाल हो रहे हैं, मेहनत कश तबके की जो जायज़ ख्वाहिशात हैं, जो जायज़ उसकी जो तकाज़े हैं वो पूरे नहीं हो रहे, तो समाजी तब्दीली के तौर पर एक रविश शुरू हुई, एक इनकलाब शुरू हुआ कि उनकी आवाज़ बन करके उनके जो ग्रीवांसेस हैं, उनकी जो शिकायत हैं, उनकी उनका तर्जमान बन करके urdu अफ़साने ने अपनी खिदमत अंजाम दी। तो ज़ाहिर है कि एक समाजी तब्दीली थी जिसका असर हमें urdu अफ़सानों में नज़र आता है। तो हमारे यहाँ जो मशरिक़ में आम तौर पर, लेकिन urdu में ख़ास तौर पर कहें तो आ, कुछ और तब्दीलियाँ भी हुई हैं। यानी वो तो एक मौज़ूआती सतह पर तरक्की पसंद तहरीक ने वो काम किया, लेकिन एक काम जो समाजी तब्दीली के तौर पर हुआ वो ये हुआ कि औरत और मर्द में फ़र्क ज़रूर कायम था, लेकिन औरत की आज़ादी का तसव्वुर और उसे इक्वल स्टेटस देने का जो काम था वो सबसे पहले मगरबी अफसानों के तवस्सुत से urdu में आया है। इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता। यानी जिस तरह से बाज़ाब्ता तौर पर इस चीज़ को चलाया गया, इस चीज़ को रखा गया, पेश किया गया, ये मगरबी असरात थी ही थे जिनकी वजह से औरत के जिनसी जज्बात और उसकी जो बेराहरवी थी उसको भी कबूल किया जाने लगा, क्योंकि इससे पहले हमारे यहाँ ये चीज़ें मायूब थी, उनको मायूब समझा जाता था। तो अगर इस तरह से आप देखें जो असरात रहे मगरबी urdu अफसाने पर, तो एक बड़ी लंबी फहरिस्त बन जाएगी और उन तमाम का अहाता बहुत मुश्किल हो जाएगा। लेकिन जाहिर है कि यहाँ पर हमें लेक्चर के नुक्ता नज़र से कुछ मोटी बातों की तरफ इशारे करना ज़रूरी है। तो पहली एक बात यह कि जो समाजी तब्दीली वो ये रही कि औरतों को जो मुसावियाना हुकूक देने की बात थी, यानी आ, कहते हैं कि उसका जो आज़ादी का तसव्वुर था और उसको जो बराबरी का हक देने का मामला था, वो बात हमारे यहाँ ये शुरू हुई और वो मगरिब के असर से शुरू हुई। अब एक चीज़ और है, ये देखिए कि मगरबी तहज़ीब व तमद्दुन में मादियत को एक वैल्यू के तौर पर तस्लीम किया गया, एक कद्र के तौर पर तस्लीम किया गया है, यानी मादे को, और वहाँ की ज़िंदगी में उसको बुनियादी हैसियत हासिल है। इसी तरह मज़हब बेजारी, खुदा बेजारी, वजूदियत, मौका परस्ती, इस तरह की जितनी बातें हैं और रसूम व रिवाज की बहुत सी क़ुयूद और बंदिशों को पार करने का वहाँ पर रिवाज था। जाहिर है कि ये सारी जो बातें हैं जिनका मैंने जिक्र किया वो मगरबी अफसानों के ज़रिए urdu अफसाने में दाखिल हुई हैं। अच्छा, इनके दाखिल होने का नतीजा क्या हुआ? नतीजा ये हुआ कि urdu अफसाने में हमें मगरबी तहज़ीब व तमद्दुन का अक्स दिखाई देने लगा, क्योंकि जाहिर है कि उससे पहले जब हम सिर्फ अपनी बातें कर रहे थे तो हम उसको अपनी ज़िंदगी हमें नज़र आ रही थी, आसपास की ज़िंदगी नज़र आ रही थी, लेकिन एक ज़िंदगी वो भी है जो मगरिब के यहाँ, जो मगरिब में राइज है, जिस तरह से वो ज़िंदगी अपनी गुजारते हैं, उनका तौर है ज़िंदगी जीने का, उसको भी यहाँ पर हमने अपने इसमें पेश करने की, उसको लाने की नहीं, उस तसव्वुर को लाने की हमने उसका एक रुझान यहाँ पर पनपा और उसको फ़रोग़ मिला।
जिन असरात का यहाँ पर अभी ज़िक्र हुआ है, यानी कि जैसे बेलिबासी है, कम लिबासी है, उरियानियत है, होटल कल्चर या क्लब कल्चर है, जिनसी बेराहरवी है और मर्द पर औरत का गलबा, ये ऐसे असरात हैं जो मशरिक़ी ममालिक में कबूल नहीं किए गए थे पहले। मगरबी अफसानों के तवस्सुत से आप देखें कि यूरोपीय तहज़ीब व तमद्दुन को उभारते हुए तख्लीक़कारों ने तफरीहात, बुलंद इमारतों की सैर और ग़िज़ाई ज़रूरतों के लिए होटलों से जुड़ने को, जुड़ने जैसी तहज़ीबी और तमद्दुन के जो तरीक़ों को urdu में ख़ास तौर पर पेश करना शुरू किया। तो ये जो मगरिब की तरक्कियात हैं, उन तरक्कियात ने पूरी दुनिया की नज़रों को खीरा कर दिया था। यानी जिन साइंसी अख्तरात और ईजादात का ज़िक्र अभी कुछ देर पहले हुआ कि ये जहाज़, ये ट्रेन, बहुत सारी चीज़ें, टेलीफोन जिस पर हम बात करते हैं, यानी आज टेलीफोन में भी इतनी जिद्दतें हुई कि स्मार्टफोन और स्मार्टफोन में बहुत सारी इस तरह के फीचर्स उसमें आ गए। तो ज़ाहिर है कि ये कौन कर रहा है, ये मगरिब की देन है। ज़ाहिर है कि मगरिब है और उसमें कुछ अब मशरिक़ी जो ममालिक हैं वो भी बहुत तेज़ी के साथ उसमें तरक्की कर रहे हैं। लेकिन पहले पहल जो बहुत सारी चीज़ें आई उस पर मगरिब ने पहल की थी उन चीज़ों में, और ज़ाहिर है कि पूरी दुनिया ने जब उन चीज़ों को इस्तेमाल किया तो उसकी इफ़ादियत उनकी नज़र में वाज़ेह हुई। तो ज़ाहिर है कि सेहतमंद चीज़ों को लेना तो ठीक था, लेकिन जो गैर सेहतमंद चीज़ थी, यानी उस मुआशरे के लिहाज से तो वो चीज़ें ठीक थी, वहाँ पर उनको कबूलियत हासिल थी, लेकिन आपके यहाँ जो जो मिजाज है, जो किरदार है आपके माशरे का, वो बिल्कुल अलग है। लेकिन आपने उन चीज़ों को यहाँ फिट करना चाहा तो ज़ाहिर है कि उसमें दुश्वारी होगी और उसके रद्द में भी लोग खड़े होंगे और उसको कबूल भी करेंगे, दोनों तरह के लोग खड़े होंगे। अब क्या है कि जो तरक्कियात मगरिब ने हमें दी, तो आप ये देखिए कि हर शख्स अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना चाहता है, उसे आसाइश से भरना चाहता है, और इस बात के लिए हमें से हर फ़र्द कोशिश करता है कि उसे तरक्की याफ्ता कहा जाए। अच्छा, ये जो तरक्की याफ्ता, ये जो भूत है तरक्की याफ्ता कहलवाने का ख़ुद को, इस काम के लिए फिर हमें क्या करना पड़ता है? हमें तरक्की याफ्ता कौमों की पैरवी भी करना पड़ती है। जो चीज़ भी स्टेटस सिंबल हो जाए उसे अपनाना और उसे अपन, उसे अपनी ज़िंदगी में ढाल करके उसे पेश करना, वो हमारी ज़िंदगी का एक कहना चाहिए कि तौर बन जाता है, उसका एक नस्ब लाइन बन जाता है। तो उससे होता क्या है, उसका जो नतीजा सामने आता है वो ये होता है कि हमारी फ़िक्र, नतीजा ये हुआ कि आप देखें कि हमारी फ़िक्र पर मगरिब कुछ ऐसा सवार हुआ कि हमने अपने आप को तरक्की याफ्ता कहलवाने के लिए बहुत सी ऐसी चीज़ें भी अख्तियार कर ली जिनका हम, जिन्हें हमें अख्तियार नहीं करना चाहिए था। और उरियानियत, फ़हाशी ये वो सारी चीज़ें, मादियत, मनफ़ात के लिए सारा काम करना, ये वो सारी चीज़ें थी। इसी तरह से खुदा बेजारी, मज़हब बेजारी, ये सारी वो चीज़ें थी जो हमारी फ़िक्र से, हमारे मिजाज से, जो मशरक़ी मिजाज है हमारा, उससे ये चीज़ें मेल नहीं खाती थी, उससे हम आहंग नहीं थी। लेकिन चूँकि हमें वो हम उससे मरूब हैं तो हमें अब ख़ुद को तरक्की याफ्ता कहलवाना है, तो इसलिए हम उन चीज़ों को जब फॉलो करते हैं, उसे अपनी ज़िंदगी में ढालते हैं, तो क्या होता है, कभी कभी सूरत हाल बहुत ही मज़ा खेज़ हो जाती है। मगरिबी अफसाने की आप देखें कि वो तब्दीली जो बहुत नुमाया है और उसने अपने गहरे असरात मुरतब किए urdu अफसाने पर, वो ये है कि औरत और मर्द के का जो अलहदा अलहदा कल्चर हमारे यहाँ शुरू से मिलता है, उसको उसने मिलवा कल्चर में तब्दील कर दिया, यानी इख्तलात वाले कल्चर में। urdu अफसाने ने यह असर कबूल किया। जब ये इख्तलात वाला कल्चर आम हुआ तो नतीजे में बहुत सारी समाजी बेअतदालियाँ पैदा हुई और इस वजह से urdu अफसाने पर मगरिब के असरात पड़े और urdu अफसाना फैशन परस्ती का शिकार होकर उसकी नुमाइंदगी करने लगा। मिलवा कल्चर के बाद आप देखिए कि जो दूसरी तब्दीली है जिसका असर urdu अफसाने में हमें नज़र आता है, वो है फैशन परस्ती। फैशन परस्ती यानी जो होटल कल्चर है, जो क्लब कल्चर है, इसकी नमूद इसी फैशन परस्ती का नतीजा है। शराब नोशी को तरक्की याफ्ता होने की अलामत समझा जाने लगा। हमारे यहाँ आज भी गरचे बहुत लोग इसमें शामिल हैं, शराब नोशी है, लेकिन कोई ऐसा कह दे कि इसे कोई इज्जत की बात समझता है, नहीं, ऐसा नहीं है। हमारा मशरक़ी मिजाज और जो किरदार है शराब नोशी को गलत मानता है। अब उसको क्या हुआ, इस बदले हुए अहद में क्या हुआ, इस बदले हुए मंजरनामे में शराब नोशी को, सिगरेट नोशी को, जो ख़राब मनशियात के इस्तेमाल को हमने डेवलप, हमने तरक्की याफ्ता होने की अलामत समझा। तो फैशन के नाम पर हर तरह की बेअखलाक, जो अखलाकी बेराह रवी है, जो अखलाक सोज हरकतें हैं, उनको बढ़ावा मिला। फैशन परस्ती का हर नया तौर मगरबी अफसाने की दलील बना। सिर्फ urdu नहीं बल्कि दीगर जो इलाकाई ज़बानें हैं उनके उदबा ने भी अपने लिए ये लाजमी ख्याल किया कि जिस तरह यहाँ की हर ज़बान के फ़नी एहतमामात के मामले में मगरबी मगरबी अफसाने का रोल है, यानी अफसाने को जिस तरह से हमने वहाँ से दरामद किया है, उसी तरह से उस पूरी तहज़ीब को भी एक तरह से हमने दरामद कर लिया जाए, चाहे वो फिट बैठे या ना बैठे। तो इसमें तो जाहिर है कि अगर चाबुकदस्त नहीं है फ़नकार, तख्लीकार अगर।
बहुत बार मजबूरी होती है। मगरबी फ़िक्र को पेश करना आपकी मजबूरी है, क्योंकि आपकी सोसाइटी में वो चीज़ें हो रही हैं, तो आपको अगर दिखाना है तो उन चीज़ों की पेशकश में आपको किन फ़न्नी लवाजिमात से गुज़रना पड़ेगा और कितनी दस्तरस होनी चाहिए उस मौजू की पेशकश में, ये बहुत अहम है। तो कुछ ऐसे अफसाना निगार जिनको कमाल नहीं था तो उनके यहाँ वो कुछ आ, आ, सूरत बस ऐसी लगी कि वो मगरबी तहज़ीब का, का पर, की तशहीर कर रहे हैं, उसकी तबलीग कर रहे हैं। लेकिन बहुत सारी जगहों पे बहुत खूबसूरती से ये चीज़ें हमारे यहाँ आई हैं और उनको अप्रिसिएशन भी मिला है। तो मगरबी फैशन धीरे धीरे आप देखें कि urdu अफसानों में ढलता चला गया, जिसके बाद urdu के अफसानों के कारी भी उसका गुणगान करते नज़र आते हैं। फैशन एक बड़ा तसव्वुर था, है भी बल्कि, जिससे इंसलाक के लिए ये काफ़ी था कि फ़लाँ चीज़ मगरिब से आई है, फ़लाँ चीज़ मगरिब में मकबूल है, मगरिब में इस तरह से ये चीज़ की जाती है। तो बेशर्मी, बेहयाई, औरत की उरियानियत से लेकर के जिनसी बेदालियों तक हर एक अमल को फैशन से जोड़ दिया गया। तो इस तरह हम क्या देखते हैं कि ये देखते हैं कि urdu अफसाने में मगरिब के फैशन के दोनों यानी कि मुस्बत और मनफी असरात मिलते हैं। मगरबी तहज़ीब व तमद्दुन और फैशन परस्ती ने ही नहीं urdu अफसाने को मुतासिर किया है, बल्कि मगरबी उलमा के जो अफकार रहे हैं, नज़रियात रहे हैं, उन नज़रियात ने भी urdu अफसाने को बड़े पैमाने पर मुतासिर किया है। फ्रायड का जो नज़रिया है, तहलील नफ्सी का नज़रिया, वो आप देखिए, उसने urdu अफसाने को फ़न्नी सतह पर कितना मुतासिर किया है। उसके बाद आप नज़रिया जिन्स देख लीजिए, जैसे अफकार भी मगरबी दुनिया से हमने मुस्तार लिया और हमने इसको यहाँ पे पेश किया है। मगरिब में आप देखिए कि जो हकीकत पसंदाना नुक्ता निगाह की शुरुआत हुई, इसी तरह तख्लीकी अदब में इन मुफक्किरीन ने कुछ और चीज़ें जो मतलब फ़न्नी सतह पर बात करें तो आज़ाद तलाज़म ख़याल, फ्री एसोसिएशन ऑफ थाट जिसे हम कहते हैं, सिंबलिज्म यानी अलामत निगारी, तमसील निगारी, वजूदियत, तजरीदियत, इश्तराकियत, जिन्स परस्ती के अलावा ऐसे कई नज़रिए दुनिया को दिए हैं जिनका मशरिक़ से वास्ता नहीं था, लेकिन मगरबी अफकार की मदद से वो सारी चीज़ें मगरिब के हवाले से यानी अंग्रेज़ी के तवस्सुत से हमारे यहाँ जो urdu में चीज़ें आई वह आम तौर पर अंग्रेज़ी के तवस्सुत से जो भी तराजिम हुए, मान लीजिए फ़्रांस में कोई तहरीक चली, मान लीजिए इटली में कोई तहरीक चली, कोई फैशन वहाँ पर आया, तो वहाँ पर अंग्रेज़ी में चीज़ें वो आई पहले, फिर अंग्रेज़ी के तवस्सुत से हमारे यहाँ आम तौर पर ऐसा नहीं है कि सब अंग्रेज़ी से आई हैं, कुछ जो फ्रांसीसी जानते थे, कुछ उदबा उन्होंने वहाँ से भी किया, कुछ रूसी ज़बान जानते थे वहाँ से भी उन्होंने किया।
तराजिम कर कर के यहाँ urdu में पेश किया है। तो मगरिब का खुदा बेजार नज़रिया और खुदा के वजूद से इनकार, ये सारी चीज़ें वहीं से आई हैं। मज़हब की पाबंदी से इस्तेहसाल के दरवाज़ों को खुलना आप देखिए, इसी तरह से अखलाकी तौर पर उसूलों की पाबंदी से इंसान की आज़ादी के सल्ब होने का तसव्वुर और आज़ादी के मनमाने तसव्वुरात, ये सारे तसव्वुरात आप देखेंगे कि मगरबी अफकार की देन रहे हैं। और धीरे धीरे ये सारे मौज़ूआत और ये सारी ये, ये ख़यालात urdu अफ़साने का हिस्सा बनने लगे। और जैसा कि मैंने बताया कि मादियत परस्ती, मनफ़अत, खुद गरज़ी, ये सारी वो चीज़ें थी जिनकी वजह से रिश्वत शैतानी भी आम हुई, बेउसूली भी आम हुई, जिस्म फरोशी भी आम हुई और अपने मकसद के हुसूल के लिए जिसके इस्तेमाल का सिलसिला urdu अफ़साने के इजहार में भी शामिल होने लगा। बहरहाल चंद urdu अफ़साना निगारों ने इन अफसा इन अफकार नज़रियात को अखलाक सोच जानकर इनके ख़िलाफ़ तख्लीकी अदब की रविश अपनाई और उनके मुकाबले में कुछ दूसरे अफसाना निगारों ने तरक्की पसंद अफसाना अफकार का दर्जा देकर मगरबी तहज़ीब व तमद्दुन और फैशन परस्ती को अख्तियार करने की ज़रूरत पर जोर दिया। तो इस तरह हम देखते हैं कि मगरबी अफकार का ज़ोर बढ़ने लगा। कई अफसाना निगार ऐसे भी थे जिन्होंने मगरबी अफकार की मुखालफत के लिए नसर का इस्तेमाल किया। एक और पहलू जो urdu अफसाने पर मगरबी अफसाने के असरात के हवाले से बात करते वक्त हमें जहन में रखना चाहिए, वो है कहानीपन का पहलू। मगरबी अफसाने में कहानीपन का उंसुर आप शुरू से आपको मिलेगा, वो एक लंबे वक्त तक शामिल रहा। कहानीपन के वस्फ को मगरिब ख़ासतौर से यूरोपीय ममालिक के तख्लीकारों ने बरकरार रखा था, लेकिन वक्त के साथ साथ जिस तरह जदीद अफकार और नज़रियात का सूरज वहाँ तुलू हुआ तो अफसाना निगारों ने ताज़ाकारी के लिए और नएपन की तलाश में कुछ अलग अलग तरीक़े अपनाए। वो अलग तरीक़े क्या थे? उन अलग तरीक़ों की वजह से कहानीपन से अफसाना का रिश्ता कमज़ोर पड़ा। अब चूँकि urdu अफसाना निगार चूँकि मगरिब की खुशा चीनी कर रहे थे तो उनके यहाँ भी ये चीज़ आई कि कहानीपन का उंसुर बीसवीं सदी की छठी दहाई तक तो आपको मिलेगा। उसके बाद क्या है कि मगरबी अफसाने में चूँकि कहानीपन से दूरी हुई है तो हमारे यहाँ भी उसको एक फ़न के, फ़न की ज़रूरत समझ करके बढ़ता जाने लगा। इसलिए urdu अफसानों में भी आप देखें कि ये कहानी से दूरी का मामला, कहानीपन के ख़ात्मे का मामला मिलता है। तो पहले जो तरतीब थी वो तरतीब कुछ इस तरह थी कहानी की कि मतलब स्टोरी, एंटी स्टोरी और कभी कभी कहानी से पहले की शक्ल में भी ये चीज़ें सामने आई हैं। यानी पहले क्या था कि पहले जो तरतीब बनती थी कहानी की, यानी प्लाट शुरू हुआ, प्लाट की तरतीब ये थी कि पहले उसमें इब्तिदा, वाक़यात की इब्तिदा होती है, फिर इब्तिदा धीरे धीरे तरक्की करते हैं, वस्त में जाते हैं, फिर उरूज की तरकीब तरतीब आती है, फिर उसके बाद उरूज के बाद ख़ात्मा और यानी वो इख्तिताम होता है कहानी का। तो ये एक ख़त मुस्तकीम वाली जो तरतीब थी यानी कहानीपन की, वो मगरिब में भी थी शुरू में, हमारे यहाँ भी थी। लेकिन हमने चूँकि मगरिब को मॉडल मान लिया तो वहाँ के फ़न्नी जो रमूज़ थे, जो इल्तज़ामात थे, उनको भी हमने अपनाया। तो अब हमारे यहाँ भी उनकी वजह से तब्दीली आई क्योंकि उन्होंने भी चेंज कर लिया था। तो हर कहानी का प्लाट अब ये है कि अपनी तमहीद से शुरू होके नुक़्ता उरूज तक पहुँचता है और फिर अंजाम की मंजिल आती है। ये एक ख़त मुस्तकीम वाली तरकीब तरतीब थी। तो ये स्टोरी कहलाती थी। लेकिन इस रविश को बदला है मगरबी अफसाना निगारों ने। और क्या हुआ कि वहाँ कहानी की इब्तदाई अंजाम से करते, फिर नुक़्ता उरूज की मंजिल आती और फिर आगाज़ को सामने लाया जाता। एक तरीक़ा ये भी उन्होंने रिवाज दिया कि प्लाट का इब्तदाइया बयान नहीं किया गया, बल्कि नुक़्ता उरूज से प्लाट की शुरुआत हुई, फिर कहानी आगे बढ़ी। तो बहरहाल ये जो तब्दीली है कहानी को बयान करने में, यानी वाक़यात की तरतीब में किस तरह से वाक़या आगे बढ़ेगा, इसमें भी हमने मगरिब की पैरवी की। तो अच्छा, ये हमने पैरवी क्यों की? जिद्दत की तलाश में। मगरिब ने चूँकि उनके यहाँ उन्होंने जिद्दत की तलाश में ये सब कुछ किया था, हमने हमें तलाश थी ना थी, हमने सिर्फ मगरिब की चूँकि हमें तकलीद करनी थी, चूँकि हमारे सामने ऐसा लगता था कि जो भी अच्छी चीज़ है वो मगरिब में है, तो हम उसको एक उस उसका ततब्बुर करते थे, उसकी पैरवी करने की कोशिश करते थे। तो इसी डगर पर हम भी चले। तो urdu अफसाना निगारों ने इस रविश यानी कि एंटी स्टोरी को बहुत ज़ोर शोर से अपनाया। साठ के बाद आप देखें बहुत सारी कहानियाँ आपको इस तरह की मिल जाएंगी और ज़ाहिर है कि उस उसमें किरदार उसके अमल से ज़्यादा अलामतों को बरूए-कार लाया जाने लगा। तो जब अलामतें आईं तो ज़ाहिर है कि अलामतों में बहुत बार ये हुआ कि बहुत दफ़ा तो अच्छी अलामतें थीं, यानी जिन अलामतों को एक आम आदमी समझ पाता था, लेकिन आम तौर पर ऐसी अलामतें इस्तेमाल की गई उस ज़माने में जिनका ताल्लुक़ ख़ास तौर से वो जो आदमी लिख रहा है उस उसको वो समझता है, उसको वो जान रहा है किस माने में वो इस्तेमाल कर रहा है। तो ज़ाहिर है कि कारी को कहानी समझ में नहीं आती। तो अब वहाँ पर क्या पैदा हो रहा है? एक खला पैदा हो रहा है, गैप पैदा हो रहा है, और गैप पैदा हुआ था। तो गोया वो कहानी ना होकर के वो कोई चीज़ था या पहेली बन गई थी। तो जाहिर है कि ये ऐसी ये जो तजर्बा था यानी एंटी स्टोरी का जो सिलसिला था urdu में ज़्यादा चला नहीं, क्योंकि उसकी वजह से रिश्ता कमज़ोर पड़ने लगा कारी का, यानी उस तक तरसील नहीं हो पा रही थी। तो तरसील की नाकामी का जब अलमिया सामने आया तो इस तरह से जाहिर है कि ये जो तजर्बा था एंटी स्टोरी का वो आगे नहीं बढ़ सकता, बढ़ सका। तो बहरहाल ये कह सकते हैं कि एंटी स्टोरी को urdu अफसाने में एक तजर्बे की सूरत तो हासिल रही, और लेकिन ये कि उसे कहें कि ज़्यादा फ़रोग़ हासिल हुआ, ऐसा नहीं हुआ, उसे फ़रोग़ हासिल नहीं हुआ ज़्यादा।
मगरबी अफसाने के असर से जहाँ बहुत सारी चीज़ें urdu अफसानों में आई, उनमें हकीकत पसंदी और उरियानियत को भी जगह मिली। अब मगरिब में जो हकीकत पसंदाना नुक्ता निगाह है उससे ठोस हक़ाइक़ को पेश किया गया, लेकिन क्या हुआ कि हकीकत को पेश करने के नाम पर उरियानियत को भी ज़्यादा शद्दोमद से पेश किया गया। तो जो यूरोपीय मुआशरा है, जो मगरबी मुआशरा है, उसमें उरियानियत को ऐसा तसव्वुर नहीं है जिससे आदमी मुतनफ़िर हो या उससे कराहत पैदा हो या जो वहाँ के मुआशरे में मायूब है, ये ऐसी चीज़ नहीं है। वहाँ उरियानियत को ऐसा मसला नहीं है। तो इन चीज़ों को मगरबी तख्लीक़कारों ने बहुत बेमहाबत तरीक़े से इसको पेश किया। तो ऐसी चीज़ों को भी बयान किया गया जिनको पर्दे में रखना या रखना ही जो है शरीफ समाज की पहचान होती है। लेकिन इन हकीकत की हकीकत की बेबाक अक्कासी के नाम पर जो उरियानियत बढ़ी, वो जो है हमारे यहाँ भी उसको बहुत लोगों ने अपनाया और जाहिर है कि जब इसको अपनाया गया तो उसके ख़िलाफ़ रद्द-अमल भी सामने आए, मुकदमात भी चले। आप वाकिफ़ हैं, मंटो के केस से वाकिफ़ हैं, इसी तरह से इस्मत चुग़ताई के ऊपर भी जो केस हुए, मुकदमात हुए, उससे भी आप वाकिफ़ हैं। बहरहाल उनकी मंशा वो नहीं थी इन अफसाना निगारों की कि वो आ, कुछ फ़हश निगारी कर रहे थे, लेकिन चूँकि हमारा समाज जिस तरह का था उसमें वो चीज़ें बिल्कुल पहली बार पेश हो रही थी और उस जिस तरह से रीडर उसको ले रहा था उसको ये लगा, तो जाहिर है कि जब कोई चीज़ कोर्ट में पहुंची है तो उसका कुछ ना कुछ जवाज़ भी रहा होगा लोगों के पास। लेकिन बहरहाल उनके मकासिद इस तरह के नहीं थे। लेकिन वही बात घूम फिर के आती है कि वहाँ की चीज़ को जब आप यहाँ इस सेटअप में दाखिल कर रहे हैं तो जाहिर है कि इसके अपने तकाज़े हैं, वो कहाँ तक उन चीज़ों को ले पाएगी, उस चीज़ को कबूल कर पाएगी, ये एक अपना मसला है। तो urdu में आप देखें कि मगरिब की तकलीद में अखलाक व तहज़ीब से बेनियाज अफसाने भी लिखे जाने लगे, लोगों ने उसकी मुखालफत की और उसके ख़िलाफ़ पूरा एक महाज़ खोल दिया गया। तो गरज़ आप इन इस पूरी जो गुफ्तगू मैंने की है उसको जब आप गौर से देखेंगे, समझेंगे, तो आपको कुछ बातें साफ तौर पर समझ में आएंगी कि मगरबी अफसाने के इम्तियाज़ी जो पहलू रहे हैं उसमें खुदगरज़ी, आज़ादाना रविश, मनमानी, मज़हब बेज़ारी, खुदा बेज़ारी के अलावा अखलाक व तहज़ीब और रस्म व रिवाज की हद को पार करने का एक आम ऐलान था। मगरबी अफसाने के वसीले से ये सारे पहलू urdu अफसाने में दाखिल हुए और urdu अफसाने में मगरिब की खुसूसियात का अलम्बरदार बनने लगे, यानी ये सारे जो पहलू थे। ये जो अमल था वो urdu अफसाने में मगरबी अफसाने के असरात को बताता है। होटल कल्चर, क्लब कल्चर, औरत और मर्द का इख्तलात और औरतों के मर्दों के मसावी हुकूक, इसी के साथ और भी चीज़ें, हक़ाइक़ के बयान का मामला हो, ओरियानियत, नफ्स परस्ती और भी दीगर बातें जिनका अभी जिक्र हुआ, उन्होंने urdu अफसाने में मगरिब के वसीले से नुमाइंदगी पाई है। स्टोरी और एंटी स्टोरी भी मगरिब के असर से हमारे यहाँ आए। तो ये दुरुस्त है कि ये सिर्फ एक तजर्बा था, यानी कि एंटी स्टोरी का, और वो ज़्यादा परवान नहीं चढ़ सका। गरज आप देखें कि urdu अफसाने पर मगरबी अफसाने के असरात बहुत गहरे और दूररस रहे हैं। मगरबी अफसाने ने, मगरबी अफकार ने फ़न और मौजू हर दो सतह पर urdu को एक नई दुनिया की सैर कराई है। इसलिए इस ज़ाविये से urdu अफसानों का मुताला हमारे लिए गौर फ़िक्र के नए दरवाजे खोल सकता है। शुक्रिया।